एक अननोन कॉल से लेकर प्यार तक का सफर और फिर अंत में छोटू की हत्या। हर एक इंसिडेंट में आपको बताऊँगा पूरे फैक्ट्स के साथ। आपने जो वीडियो देखी होंगी शायद उनमें सच ना हो। नमस्ते, मेरा नाम है मनोज और आप देख रहे हैं चोरा टाइम्स न्यूज। अररिया में लव स्टोरी की दर्दनाक कहानी सामने आई है। एक लड़की जो दो साल से बिना मिले जिस लड़के से प्यार करती थी, उसे परिवार वालों ने धोखे से बुलाकर हत्या कर दी। हत्या के बाद से वह लड़की उस लड़के के घर में विधवा के रूप में रह रही है। उसके आँसू थम नहीं रहे। वह बात करते करते अचानक बेहोश हो जाती है। लड़की कहती है, अब यही उसकी ससुराल है। लड़के के माँ बाप भी उसे अपने बेटे की तरह मानते हैं। दैनिक भास्कर की रिपोर्ट के अनुसार मामला अररिया जिले के रानीगंज थाना क्षेत्र के खरियासी पंचायत स्थित बड़वा गाँव का है। यहाँ धीरेन्द्र यादव की 19 साल की बेटी आरती के पास रहरिया गाँव के छोटू यादव का फोन आया। दोनों के गाँव के बीच 35 किलोमीटर की दूरी है। रॉन्ग नंबर से आए फोन से दोनों के बीच में बात होने लगी। धीरे धीरे दोनों में प्यार हुआ और बात शादी तक पहुँच गई, लेकिन दोनों कभी मिले नहीं। आरती ने बताया कि परिवार वालों को दोनों के अफेयर की बात पता चल गई। उन्होंने 5 जुलाई को कहा कि दोनों की शादी करा देंगे, तुम छोटू को बुलाओ। इस पर आरती ने छोटू को फोन करके अपने घर बुला लिया। यहाँ पर छोटू को आरती के भाई ने एक कमरे में बंद कर पीटने लगा। आरती ने कहा कि मैं चिल्लाती रही, लेकिन मुझे दूसरे कमरे में बंद कर दिया गया। 6 जुलाई की सुबह पंचायत बैठी और दोनों की शादी कराने की बात कही, लेकिन मेरे जीजा तैयार नहीं हुए। मुझे और छोटू को मारने की बात कही। बाद में पिता, भाई और जीजा ने मिलकर छोटू की हत्या कर दी। लेकिन आरती ने हार नहीं मानी। वह छोटू के शव के पीछे पीछे अस्पताल तक पहुँच गई। आरती ने लोगों को बताया कि उसके परिवार वालों ने छोटू की हत्या की है। इसके बाद पुलिस ने आरती के पिता और भाई को गिरफ्तार कर लिया। वहीं जीजा फरार है। आरती को गहरा सदमा लगा। वो पाँच दिन से अस्पताल में भर्ती रही। इलाज छोटू के पिता उमेश यादव ने कराया। अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद वह सीधे छोटू के घर पर जा पहुँची। अब आरती छोटू के माता पिता का सहारा बन गई। उन्हीं के साथ रह रही है। छोटू के दो और भाई हैं। छोटू के पिता उमेश यादव और मां विमला देवी ने कहा कि मेरे बेटे को आरती के घर वालों ने मौत के घाट उतार दिया। अब आरती ही हमारा बेटा है और जीने की आस भी। आरती अब मेरे घर रहरिया में ही रहेगी। आरती की परवरिश हमारे ऊपर है। आरती भी अब परिजन के पास नहीं जाना चाहती।
दैनिक भास्कर की टीम रहरिया गाँव पहुँची और आरती से बात करने की कोशिश की। बात करते करते आरती रो पड़ती है। वह बीच बीच में बेहोश भी हो जाती है। आरती ने कहा कि दो साल से मोबाइल पर छोटू से बात होती थी, लेकिन उसे देखा नहीं था। परिवार के कहने पर छोटू को मिलने के लिए बुलाया था। परिवार ने कहा था कि वो हमारी शादी करा देंगे। मामले पर एसडीपीओ पुष्कर कुमार ने बताया कि प्रेम प्रसंग में छोटू की हत्या हुई है। लड़की के परिजनों ने लड़की को बताया था कि अगर तुम प्रेमी को यहाँ घर बुला लोगी तो हम तुम्हारी शादी करा देंगे। लड़की ने जैसे ही प्रेमी को बुलाया, धोखा देकर वो लोग उसे दूसरे कमरे में ले गए और हत्या कर दी। अब आप सोचकर बताइए कि समाज को प्रेम रास नहीं आता, जबकि रेप और मौतों को स्वीकार कर लेता है।